सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस video में जिस टेबलेट के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं उसका प्रयोग सिर्फ और सिर्फ पुरुषों में ही किया जाता है और यह टेबलेट दो अलग अलग दवाओं का कॉम्पोजिशन है। वे दवाइयां हैं टेमसुलोसिन तथा dutasteride. Tamsulosin तथा dutasteride कॉम्बिनेशन की इस टेबलेट को आप जिस नाम से जानते हैं उसे इस दवा का brand name कहते हैं। और कुछ पॉपुलर brand name जैसे कि Urimax D tablet, Dutas T tablet, Veltam plus tablet तथा Flodart plus tablet, ये इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जिस नाम से आप इसको जानते हैं। और हो सकता है इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड से आप इसको जानते हो, लेकिन जो दवा का मूल कॉम्पोजिशन है वो tamsulosin तथा dutasteride है। इसी की पूरी डिटेल हम इस video में जानेंगे, जिसमें हम मूलतः जानेंगे इसके यूजेस, strength, प्राइस, इसके साइड इफेक्ट तथा कितनी मात्रा में इसको पेशेंट को दिया जाता है। साथ ही इस टेबलेट को महिलाओं में क्यों नहीं दिया जाता है, ये सभी बातें इस video में जानेंगे, इसलिए video को अंत तक देखें। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, video पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ video को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में जो tamsulosin है, हम tamsulosin hydrochloride नाम से भी जानते हैं, यह यूरोसेलेक्टिव अल्फा वन ब्लॉकर दवा है जो प्रोस्टेट ग्लैंड के मसल्स को रिलैक्स करने का कार्य करती है। साथ ही इस टेबलेट में जो dutasteride है यह फाइव अल्फा रेड्यूक्टेज इनहिबिटर है जो हमारे शरीर में टेस्टोस्टेरोन को डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन में बदलने से रोकती है, जिस कारण से जो प्रोस्टेट की ग्रोथ है, जो आकार है वो नहीं बढ़ता है। इस तरह से दोनों दवाइयाँ मिलकर बीमारी को ठीक करने का कार्य करती है। अगर बात करें इन दोनों ही दवाओं की इस टेबलेट में क्या strength होती है, तो इस दवा में tamsulosin 0.4 मिलीग्राम की strength में तथा dutasteride 0.5 मिलीग्राम की strength में मिलाई जाती है। और जो tamsulosin है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, कुछ दवाओं में प्रोलॉन्ग रिलीज फॉर्म में और कुछ दवाओं में मॉडिफाइड रिलीज फॉर्म में मिलाई जाती है। इसका इसमें मिलाने का रीज़न ये है कि tamsulosin को पूरे दिन धीरे धीरे रिलीज किया जाता है, इसी कारण से tamsulosin को एमआर या पीआर फॉर्म में बनाया जाता है। अगर यहाँ पे इस टेबलेट की प्राइस की बात करें, जो दवा की प्राइस होती है ब्रांड टू ब्रांड वेरी होती है। यहाँ पे जो सभी ब्रांड्स है उसकी एवरेज प्राइस को हम जान लेते हैं। जो प्रति टेबलेट प्राइस है वो अट्ठाईस रुपये से पैंतीस रुपये प्रति टेबलेट है। और सभी ब्रांड्स की जो टेबलेट स्ट्रिप पैकिंग आती है, किसी की पंद्रह पैकिंग आती है, किसी की दस टेबलेट की स्ट्रिप आती है। यदि इस टेबलेट को आप एमआरपी से कम मूल्य में खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ क्लिक करके एमआरपी से कुछ डिस्काउंट पर इस टेबलेट को आप खरीद सकते हैं। अब अगर इस टेबलेट की यूजेज की बात करें, किन किन स्थितियों में इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है, तो जैसा कि, कि यह टेबलेट एक प्रोस्टेट ग्लैंड पे कार्य करने वाली टेबलेट है, तो इसका मुख्यतः प्रयोग प्रोस्टेट एनलार्जमेंट, जिसे हम बीपीएच बनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लासिया नाम की बीमारी से भी जानते हैं, इसके ट्रीटमेंट में लिया जाता है। इस समय पुरुषों में जो प्रोस्टेट ग्लैंड है इसकी साइज बढ़ जाती है, जिस कारण से ब्लेडर की नेक बंद हो जाती है और व्यक्ति को पेशाब से जुड़ी हुई समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे कि पेशाब बहुत मुश्किल से आना, बड़ा प्रेशर लगाने के बाद पेशाब आना, रुक रुक कर यूरिन आउटपुट होना, यूरिन लीकेज भी हो सकती है, कई बार यूरिन आउटपुट के समय दर्द भी हो सकता है। ये समस्याएं होती है प्रोस्टेट एनलार्जमेंट में। इसको ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जाने, प्रोस्टेट क्या है। प्रोस्टेट एक ग्रंथि है जो पुरुषों की यूरिनरी ब्लेडर, जो पेशाब की थैली, इसकी गर्दन पर होती है। और जब प्रोस्टेट ग्रंथि की साइज बढ़ जाती है, आकार बढ़ जाता है, तो उस समय ब्लेडर की गर्दन पर दबाव पड़ता है, जिस कारण से यूरिन से संबंधित ये प्रॉब्लम्स होती है। अगर यहाँ जाने या टेबलेट को पुरुषों में ही क्यों दिया जाता, महिलाओं में क्यों नहीं दिया जा सकता, क्योंकि जो प्रोस्टेट ग्लैंड है इसी पर यह कार्य करती है और प्रोस्टेट ग्लैंड सिर्फ पुरुषों में होती है, महिलाओं में नहीं होती। इस कारण से इस टेबलेट का प्रयोग महिलाओं में नहीं किया जाता है। लेकिन इस टेबलेट में जो dutasteride है, जब ये सिंगल टेबलेट के रूप में आती है तो उस समय इसका प्रयोग महिलाओं में लिया जा सकता है। किस बीमारी में लेते हैं इसको डिटेल में जानने के लिए मैंने dutasteride का पूरा video बनाया, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप डिटेल जान सकते हैं। साथ ही जो tamsulosin है इस दवा में, उसका भी अलग video बनाए, उसकी भी डिटेल जानने के लिए ऊपर आई कार्ड पर क्लिक कर सकते हैं। अब अगर इस टेबलेट के साइड इफेक्ट की बात करें, यदि किसी व्यक्ति को उसके साइड इफेक्ट होते हैं वो क्या हो सकते हैं, जो ज़्यादातर साइड इफेक्ट देखेंगे उसमें व्यक्ति को काम इच्छा की कमी हो जाएगी, लॉस ऑफ लिबिडो हो सकता है, साथ ही सीमन की जो अमाउंट है वो कम हो सकता है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, किसी किसी व्यक्ति में जो पेनिल इरेक्शन है वो पेनफुल हो सकता है, दर्द हो सकता है, साथ ही सिर दर्द होना, ब्रेस्ट में टाइटनेस लगना या ब्रेस्ट का बढ़ जाना, रनी नोज होना, डिजीनेस होना, ये कुछ साइड इफेक्ट के तौर पर देखे जा सकते हैं। ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें, जिससे कि इसकी या तो डोज एडजस्ट करके दी जा सके या कोई दूसरी दवा इसकी जगह दी जा सके। अब video क्लास में हम जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोजेज होती है। जैसा कि इस टेबलेट में हमने जाना था कि टेमसुलोसिन प्रोलोंग रिलीज तथा मॉडिफाइड रिलीज फॉर्म में मिलाई जाता है, इसी कारण से इस टेबलेट की डोज होती है वन ओ डी, दिन में एक बार ही दी जाएगी और डॉक्टर द्वारा इस टेबलेट को हमेशा रात में लेने की सलाह दी जाती है और खाने के 30 मिनट के बाद में अगर ले तो काफ़ी पेशेंट को अच्छा फ़ायदा मिलता है। अगर इसके ड्यूरेशन की बात करें तो अगर शुरुआती स्टेज में आपको प्रॉब्लम है प्रोस्टेट की तो 10 से 20 दिन या एक महीने तक आपको दी जाती है, लेकिन क्रोनिक disease है, मतलब पुरानी समस्या है, तो उस समय आपको लंबे समय तक लेनी होगी। और जब लंबे समय तक आप लेते हैं तो कई बार ऐसा देखा गया है कि पेशेंट दवा लेना कई बार भूल जाता है। अगर आप एक या दो दिन तक दवा लेना भूलें तो किसी प्रकार की समस्या नहीं, लेकिन 10 से 15 दिन तक आप दवा लेना भूल गए तो ऐसी स्थिति में दवा पूरा पर नहीं पहुँचने के कारण प्रोस्टेट वापस से सूजन आने लग जाएगी, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट होने लग जाएगा, जिससे कि आपको यूरिन से जुड़ी समस्या हो जाएगी। इसीलिए इस टेबलेट को रेगुलर लें और अगर आपको समस्या थोड़े थोड़े दिनों बाद होती है, जब आपको आवश्यकता हो उस समय इस टैबलेट को ले सकते हैं। लेकिन यह सभी स्थिति डॉक्टर की एडवाइस पे ही करनी है, आप अपने मन से नहीं करें, कुछ समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है।
इस टेबलेट को यंग जो वयस्क व्यक्ति है तथा बुजुर्ग है दोनों में दिया जा सकता है, लेकिन बच्चों में इस टेबलेट का प्रयोग नहीं करना, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये संपूर्ण जानकारी थी टेमसुलोसिन तथा ड्यूटेस्टेराइड कॉम्बिनेशन की इस टेबलेट के बारे में। video को यही खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य video में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।